नमस्कार दोस्तों, मैं रविंद्र आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं Indian rojgar यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम करेंगे इंडियन Navy MR के लिए जनरल साइंस यानी सामान्य विज्ञान के 15 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस। दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिएगा, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसी प्रकार के क्वेश्चन हूबहू आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखिएगा और इन सारे क्वेश्चंस को आप जो है नोट कर लीजिएगा। दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारे सबसे पहले क्वेश्चन से। सबसे पहला क्वेश्चन कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा जन-, जर्मन सिल्वर का मुख्य घटक है? निम्नलिखित में से कौन सा जर्मन सिल्वर का मुख्य घटक है? चार ऑप्शन आपको दिए हुए दोस्तों, टिन, तांबा, चांदी और फ्लोरीन। दोस्तों करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, तांबा। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, जर्मन सिल्वर का जो मेन कॉन्स्टिट्यूएंट है वो तांबा होता है, कॉपर होता है। दोस्तों जो जर्मन सिल्वर होता है इसमें निकेल, जस्ता जो है मिल जाते हैं। अगर दोस्तों इसमें मैं आपको बताऊं कि कौन सा एलिमेंट कितने परसेंट में होता है तो लगभग 60% तांबा, 20% निकेल और 20% जस्ता होता है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, ये चांदी जैसा दिखता है लेकिन इसमें चांदी नहीं होता है। आप सिल्वर नाम से, सिल्वर इसका नाम है लेकिन दोस्तों इसमें सिल्वर नहीं होता है, चांदी नहीं होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दोस्तों हमारे पास आता है, कहता है नाभिकीय संयंत्रों में निम्नलिखित में से किसका उपयोग नियामक के रूप में किया जाता है? चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, यूरेनियम, लोहा, ग्रेफाइट और प्लेटिनम। दोस्तों क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Right answer option number C हो जाएगा। जो नाभिकीय संयंत्र होते हैं उसमें ग्रेफाइट का उपयोग नियामक यानी मॉडरेटर के रूप में किया जाता है, जो कि स्लो डाउन करता है फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा मानव पुरुषों में शुक्राणुओं एवं मूत्र दोनों के प्रवाह का उभयनिष्ठ मार्ग बनाता है? चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, मूत्र नालिका, शुक्राशय, शुक्रवाहिनी, मूत्र मार्ग। चार ऑप्शन आपको दिए हुए दोस्तों। करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा यूरेथ्रा यानी मूत्र मार्ग। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा फ्लोएम का एक घटक नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक फ्लोएम का घटक नहीं है? तो दोस्तों चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, चालनी, चलानी नलिका, साथी कोशिकाएं, वाहिनिका और फ्लोएम प्रेनकाइमा। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। Correct answer option number C हो जाएगा दोस्तों, वाहिनिका। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल कहता है, यदि 3 किलोग्राम द्रव्यमान वाली वस्तु पर 6 न्यूटन का बल लगाया जाता है तो उसमें उत्पन्न होने वाले त्वरण की गणना मीटर पर सेकंड स्क्वायर में करें। दोस्तों क्वेश्चन को ध्यान से सुनिए। यदि 3 किलोग्राम द्रव्यमान वाली वस्तु पर 6 न्यूटन का बल लगाया जाता है तो उसमें उत्पन्न होने वाले त्वरण की गणना मीटर पर सेकंड स्क्वायर में करें। चार ऑप्शन आपको दिए हुए दोस्तों, अगर आप मैं इसका फॉर्मूला बताऊं तो बल का फॉर्मूला आप सभी को पता है। फोर्स क्या होता है दोस्तों, मास इंटू एक्सेलरेशन होता है, द्रव्यमान इंटू त्वरण होता है। तो यहाँ पर दोनों ही आपको दिए हुए हैं। यहाँ पर आपको सिंपल एक्सेलरेशन निकालना है, त्वरण निकालना है। तो त्वरण आप निकालेंगे तो त्वरण किसके इक्वल हो जाएगा, mass into force upon mass. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दो metre per second square. Next question कहता है दोस्तों, तरंग में मध्यम के कण माध्यम के कण अपनी माध्य स्थिति पर तरंग संरचना की दिशा में समांतर गति करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन को ध्यान से सुनिए। डैश तरंग के माध्यम के कण अपनी माध्य स्थितियों पर तरंग संचरण की दिशाओं में समांतर गति करते हैं। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, अनुप्रस्थ, अनुदैर्ध्य, सतह और क्षेत्र। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों, अनुदैर्ध्य। अनुदैर्ध्य इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास आता है दोस्तों, कहता है भूमिगत जल और नदियों और झीलों और तालाबों का जल भी डैश होता है। भूमिगत जल और नदियों, झीलों और तालाबों का जल भी डैश होता है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, खारा, शुद्ध, नमकीन और खट्टा। करेक्ट आंसर आप इसका आंसर दे सकते हैं दोस्तों, क्या होता है, शुद्ध होता है, ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको इंडियन Navy MR के लिए पंद्रह Practice Set के PDF को डाउनलोड करने का लिंक दिया हुआ है, जरूर से डाउनलोड कर लीजिए दोस्तों। और अगर आप प्रोमो कोड इंडियन वी फोर्टी का इस्तेमाल करते हैं तो आप इन Practice Set को कम से कम प्राइस में डाउनलोड कर सकते हैं। फोर्टी परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट आपको इस कोड से मिल जाएगा, ज़रूर से डाउनलोड कर लीजिए दोस्तों। ये कोड पहले हंड्रेड यूजर्स के लिए ही वैलिड होगा। दोस्तों Practice Set की कीमत प्रोमो कोड लगाने के बाद केवल उनतीस रुपये हो जाती है, जो कि दोस्तों वैल्यू फॉर मनी है, क्योंकि दोस्तों पंद्रह उनतीस रुपये में आपको कहीं पर भी इतने अच्छे Practice Set नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये Practice Set हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में है। डिटेल दोस्तों यहाँ पर जो है इसमें सारे के सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं, साइंस, मैथ और जीके के। और दोस्तों इसमें से आपके एग्जाम में डेफिनेटली कई क्वेश्चन रिपीट होंगे, तो ज़रूर से इन्हें डाउनलोड कर लीजिएगा। काफ़ी अच्छे Practice Set हैं दोस्तों, और आपके एग्जाम के लिए काफ़ी कम टाइम बचा हुआ है, तो Practice Set लगाने स्टार्ट कर दीजिएगा। डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जैसे ही आप पेमेंट करेंगे आप जो है इन Practice Set को डाउनलोड कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल कहता है एच टी एम एल में डैश टैग का प्रयोग सूची में डिस्प्ले की गई प्रत्येक मद को विनिर्दिष्ट करने के लिए किया जाता है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सिलेक्ट ऑप्शन, उसके बाद टेक्स्ट एरिया और इनपुट। दोस्तों ये हेडर लगाए हुए हैं, आपको बताना है इसका करेक्ट आंसर। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी ऑप्शन।
इन हेडर ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल कहता है कोबाल्ट का रासायनिक प्रतीक क्या है? कोबाल्ट का रासायनिक प्रतीक क्या है? C L, C O, C A और के। दोस्तों ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोबाल्ट का जो रासायनिक प्रतीक होता है वो सी ओ होता है, ध्यान रखिएगा। बाकी दोस्तों के आपका पोटेशियम का होता है, कैल्शियम कैल्शियम का होता है और सी एल क्लोरीन का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है दोस्तों F E two O three plus two A L equals to two A L two O three plus two F E. उपयुक्त अभिक्रिया किस प्रकार की अभिक्रिया है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, संयोजी अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया और विस्थापन अभिक्रिया। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन डेफिनेटली अब की बार पूछे जा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये भी आपका टेंथ लेवल का केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, विस्थापन अभिक्रिया यानी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास आता है दोस्तों कहता है किस प्रक्रम के द्वारा स्वपोषी बाहर से पदार्थों को लेते हैं तथा उन्हें ऊर्जा के संचित रूप में परिवर्तित कर लेते हैं। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, श्वसन, प्रकाश संश्लेषण, अंतर्ग्रहण और संवेदन। करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन हमारे पास आता है दोस्तों कहता है मानव में धारणग्राही डैश का पता लगाते हैं। मानव में धारणग्राही डैश का पता लगाते हैं। तो दोस्तों चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, स्वाद, गंध, स्पर्श और सुनना। करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, गंध। ऑप्शन नंबर बी गंध इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ऐसे क्वेश्चन एक हंड्रेड एंड वन परसेंट आपका Navy MR एग्जाम में पूछा जाएगा। क्वेश्चन कहता है दोस्तों दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर से त्वरण के किस कारण किसी वस्तु का वेग एक निश्चित समय में 20 मीटर पर सेकंड से 30 मीटर पर सेकंड हो जाता है। इस समय में वस्तु का, वस्तु में होने वाला विस्थापन मीटर में क्या होगा? दोस्तों क्वेश्चन को एक बार फिर से सुनिएगा। 2 मीटर पर सेकंड के त्वरण के कारण किसी वस्तु का वेग एक निश्चित समय में 20 मीटर पर सेकंड से 30 मीटर पर सेकंड हो जाता है। इस समय में वस्तु में होने वाले विस्थापन मीटर में क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। Option number B is the correct answer. Next question की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल कहता है जब कोई वस्तु समान समांतरालों में समान दूरी तय करती है तब इसकी चाल डैश होती है। जब कोई वस्तु समान समांतरालों में समान दूरी तय करती है तो इसकी चाल डैश होती है। तो दोस्तों चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, सरल रेखीय, सापेक्ष, एक समान और असमान। करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों, एक समान uniform. Option number C is the correct answer. दोस्तों बढ़ते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन की ओर। लास्ट क्वेश्चन कहता है जब गर्म वायु ऊपर की ओर उठती है तो डैश। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, उस स्थान पर दाब कम हो जाता है। एक बार फिर से क्वेश्चन को मैं रिपीट कर रहा हूं, जब गर्म वायु ऊपर की ओर उठती है तो डैश। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन है दोस्तों उस स्थान पर दाब कम हो जाता है, दूसरा ऑप्शन है उस स्थान पर दाब बढ़ जाता है, तीसरा ऑप्शन है उस स्थान पर आर्द्रता कम हो जाती है और चौथा ऑप्शन है उस स्थान पर आर्द्रता बढ़ जाती है। तो करेक्ट आंसर दोस्तों आप सभी को पता है कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। जब गर्म वायु ऊपर की ओर उठती है तो जिस स्थान से वो उठती है उस स्थान पर जो है वायु का दाब काफी ज्यादा कम हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा एक Practice Set जो कि इंडियन Navy MR एग्जाम के लिए खास तौर पर था। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और इसी लेवल के क्वेश्चन दोस्तों यकीन मानिए कि आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप डिटेल्ड में इंडियन Navy MR के लिए साइंस करना चाहते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करना चाहते हैं तो अनअकैडमी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वहाँ पर मैंने ऑलरेडी Navy MR के क्रैश कोर्सेज प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं, वो वीडियोस भी आप देख लीजिएगा। अनअकैडमी पर मुझे फॉलो कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आप अनअकैडमी पर सर्च कर सकते हैं रविंदर और वहाँ से मुझे फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों Navy MR के Practice Set जरूर से डाउनलोड कर लीजिएगा, प्रोमो कोड जल्दी एक्सपायर हो जाएगा, फिर आप मुझे मत कहिएगा क्योंकि आपके पास मौका है, आपका एग्जाम भी आ चुका है और इनफैक्ट जो है आप ज़रूर से डाउनलोड कर लीजिएगा। बाकी दोस्तों अगर आपका कोई डाउट हो किसी क्वेश्चन में तो आप कमेंट कर सकते हैं। मैं मिलता हूं आपको एक और नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a nice day. जय हिंद, जय भारत।